नमस्कार CSKी नीज में आप सबी दोस्तों के एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत थो दोस्तों आज दिन भर की जो फटा-फट ब्रेकी नीज निकल के आ रही है के करके जाने के दोस्तों पहली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है मनीपूर से जहां पर 20 आतंकियोंने क आत्म समयर पंड मुख्या मंतरी ने बताया भाजपा सरकार किये सबसे बड़ी उपलब जतीजिया आपको बता दे कि सेना के एक्सन के बाद मनीपूर में 20 आतंकियोंने के आत्म सरेंडर इसके बारे मापको बताएंगे दूसरी बड़ी खबन निकल के आ रही है फिलाल पह इसके बारे में आपको बताएंगे इस बीच चौथी बड़ी खबर निकल गया रहे चीन पाकिस्तान से तनाव के बीच भारत खरीदेगा तीस ससस्त्र ड्रोन निगरानी ही नहीं हमला भी कर सकेंगे जिया इसके कैमाने वह भी आपको बताएंगे और इस बीच तिबबत प कैसे मिलेगा फाइदा इस बीच उत्रकंड को मिला कटर मुख्या मंत्री योगी से भी जादा जिया बड़ी खबर निकल के आरे आरेसस का प्रिष्टी भूम मुस्लिमों के लिए कटर जानेंगे इनके बारे में कौन है तीरत सिंह रावत तो सब कुछ कबरे दिन भर की सबचनाओं में भाजपा की सरकार बनते हुए देखते हैं तो वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन दश्क्रिस देश की गवरोसाली इंडियान आर्मी के लिए जैहिन लिखना मत भूलेगा दोस्तों दरसल पहली बड़ी खबर निकल क्या रहे मनिपूर में 20 आतंक इन में से 16 यह दो पीपल्स लिवरेशन आर्मी टीपील से नाता रखते हैं जबकि अन्य पीपल्स लिवरेशन आर्मी पी एले और पी आर आई पीके के हैं और इन आतंक वाधियों के फस्ट मनीपूर राइफल्स के सवागार में आईो जी तेक कारकरम में आत्मसमर्पन कि ट्विट किया है कि भाजपानी सरकार के एक और बड़ी उपलब्धी में बिभिन प्रती बंदित संगटनों के कुल बीस आतंकवादियों ने हतियारों और गोला बारूदों के साथ सरकार के समक्ष आत्म समरपड कर दिया हैं आपको बता दें उन्होंने फेस्बुक पर की गई एक पोश्ट में बताया है कि आत्म समरपड करने वाले इन आतंकवादियों के एक बार चार चार लाक रुपए के अर्थिक सहायता भी दी जाएगी और पुनरवास सिबिर में तीन साल तक रहने के दवरान 6-6 हजार प्रते इसमें फाइनसिंग एग्रीमेंट हो सकता है दरसल आपको बता दें कि फ्रेम वर्क कॉर्ट के लीडर्स की पहली बैठक बार अमार्स को होने वाले है और इन समिट वर्चुल होगी इसकी विदेश मंत्रायल ने मंगलवार को इसका एलान किया और प्रधान मंत्री नरेंद प्रधान मार्स अमिल होंगे नियूजेंसी रॉइटर्स के मताविक समिन में भारत में कोरोना वैक्स इन को पाद उनको बढ़ाने के लिए फाइनसियल अग्रीमेंट के एलान कर दिये गये है Senior US Administration Official के नाम ना बताने के सार्थ पर बता गया है कि एग्रीमेंट को फोकस भारत में उन कमपनियों और संस्थाओं पर होगा जो अमेरिका के दवा निर्माता वैक्स आइनसी पर किया गया है आपको बता दे दोस्तो इसके बाद कही न के एक तरीके से भारत और अमेरिका के बीच बैठा क्वाड देशों की बैठा की बाद कहीं न कहीं के एक तरीके से इस बात पर more लग जाएगी कि चीन को लेकर बाइडन क्वार्ड वाले क्वार्ड संस्था को आगे बढ़ाने पर प्रतिबदतार जाता रहे हैं हम सलते इंगले अप्रेट लेते हैं दोस्तों बड़ी खबर निकल के आ रही है मैंमार में लगातार हो रहा परताराना मोदी सरकार ने लिया बड़ा एक्सन सेना को दीच ताउनी जिया बड़ी खबर निकल के आ रही है कहा है कि फिलहाल अगर भारस सकते इलाकों में अतिक्रमण करने की कोशिस की गई तो मैंमार सैनिकों के लिए ठीक नहीं होगा आपको बता दे जिस सरीके से लोकतंतर की हत्या की जा रही है मयमार में और सैनिकों दारा वहां के पत्रकारों मीडियर संस्थानों और लोगो प्रदर्षन करने लोगों पर गोलिया बर्साइब जा रही है म्यामार की सेना ने इन प्रदर्सनों की कवरेज करने को लेकर पांच मीडिया स्थानों पर प्रतिबंद लगा दिये आंग सांसू की चुनी हुई सरकार को पिछले महीने हटा कर सेना द्वारा किये गए तक्ता फलट के विरोध में हर दिन म्यामार के नागरिक विरोध प्रदर्स कर रहे हैं सेन सरकार के इसके मीडिया कवरेज पर भी कड़ी प्रतिबंद लगा दिये हैं आपको बता दे कि पांच स्थानिय मीडिया स्थानों मिजिंग्जमा और डीजीपी स्थित मीडिया म्यमार नाव और सेवन डे न्यूज के लाइसेंस रद्द कर दिये हैं दिये सुर्वात से ही ये साफ कर दिया है कि उनका प्रसासन चीन को लेकर किसी भी तरीके से नर्मी नहीं बरतेगा अब पाइडन प्रसासन ने कहा है कि चीनी सरकार की तिब्बती अध्यात्मिक गुरू दलाई लामा का वारिस चुनने की प्रक्रिया में कोई भूमका नहीं होना चाहिए अमेरिका के इस रूख से ये साफ हो गया है कि वो तिब्बत को लेकर चीन की जिम्पिंग सरकार को आराम से नहीं बैठने देगा चुद में दलाई लामा 17 मई 1969 को लहासा से भागे थे और वो उसके बाद करीब एक साल बाद से अनुआंचल प्रदेश में सरण लेकर रह रहे थे दलाई लामा को सरण देने को भी 1962 के युद्ध में एक बड़ा कारण माना जाता रहा है आपको बता दे कि अमेरिका विदेश मंत्राले के प्रवक्ता नेंस प्राइस ने रोजाना होने वाली प्रेस कॉंटरंस के दोरान कायक अमारा मानना है कि चीन की सरकार की तिबती अध्यात्मिक गुरू दलाई लामा का वारिस सुनने के प्रक्रिया में कोई भून का नहीं होनी चाहिए दोस्तों मेरिका ने इस पर एक रतिक कड़ा फटकार रहा है अम शलते अंगले अपडेट लेते हैं आइनस करंज नौसेना में सामिल है साइलेंट के लग सम्मरीन इसकी खासियत क्या है और ताकत दरसों देश की समुद्री ताकत को बढ़ाने में आज को दिन बेहद महत तो माना जाने वाला है बुधवार को मुंबई में स्कॉर्पियन स्रेडी की पंडुबी आइनस करंज भरतिया नौसेना में सामिल हो गई है नौसेना स्टाप के प्रमुखेट बिनर करम बेल सिंग, करम बीर सिंग और एड्मिरल सेवा निवेत वीए सेखावत की पस्तिती में आइनस करंज की नौसेना की बेड़े में सामिल के अगया है आइनस करंज की नौसेना में सामिल होने के बाद हमारे देश की समुद्री टाकत कई गुना और बढ़ गई है आइनस करंज को साइलेंट किलर भी का जाता है क्योंकि ये बिना किसी आवाज के दुस्मन के खेमे में पहुँच कर तवा करने की छमतार रखती है INS करंज की नाम के पीछे की कहानी भी काफी दिल्चस्प है INS करंज के हर अच्छर का एक मतलब है यानि के से किलर एक तरीके से A से आत निर्भर भारत और R से रेड़ी A से अग्रेसिव N से निम्बल और J से चोस यानि एक तरीके से INS करंज पूरी तरीके से नाम में ही एक ताकत शिप हुई है हम चलते हैं लिए खबर लेते हैं दोस्तों चीन और पाकिस्तान से तनावक बीच भारत खरीदेगा 30 ससस्त ड्रोन निगरानी ही नहीं हमलावी कर सकेंगे ज़सर चीन और पाकिस्तान से बढ़ते खत्रे के बीच भारत अब अपनी सेन च्हमताओं को बढ़ाने में लगा हुआ है रूस और फ्रांस से एरक्राफ्ट डील करने के बाद अब भारत की पहली बार अमेरिका से सस्थ ड्रोन्स खरीदने की योजना बना रहा है जानकारी के मुताविक भारत डील के तहत 30 MQ-9B प्रीटेटर ड्रोन्स खरीदेगा माना जा रहा है एक फिलाल इंडोन्स से भारत की सेन चमता में जबर 10 तरीके से जापा होगा रोन्स के जड़िये भारत की जासुसी और तो ही चमताएं भी बढ़ेंगी मीडिया प्रेटफॉर्म्स ब्लूमबर्ग के मताविक भारत और अमेरिका के सेन डीयेगी आधारी जनरल एडेमिन्स के बीच ये डील तीन अरब डालर की होगी और इस समझोते पर अगले महीने स्ताक्षर हो सकते हैं भारती रक्षा मंत्राले और जनरल आटामिक्स ने अभी इस मामले पर कुछ भी बोलने से निकार कर दिया है दरसल आपको बठा दे की फिलाल उत्तरा खंड में नया मंत्री मिल गया है तीरत सिंह रावत गड़वाल से सांसाथ है और वो भाजपा के प्रिदिस अध्धच भी रह चुके हैं आपको बता दे कि त्रिबेंदर सिंह रावत के स्तीफा देने के बाद से कई नामों पर चर्चा चल भई थी लेकिन विधायक दल की बैठक में तीरत सिंह रावत के नाम पर मोहर लगी बता जा रहा है कि साम चार बजे वो मुख्यमंत्री पत की सपत भी ले सकते हैं इस बीच बड़ी खबर निकल के आ रही है कि केंद्रिय मंत्री सिक्षा मंत्री रमेरिस पोखरियाल निसंग समय तमाम नेताओं एक तर बधाई भी दी है इस बीच अब आप इनके बारे में भी समझ लीजिए दरसल आपको बता दे संग के बहत करीवी छोटे से ही यूवा राजनीती से ही संग से जुड़े माने जाते हैं और एक तरीके से साधारन रहने वाले तीरत सिंग रावत कटर भी हैं देजभक्ती कूट कूट कर भरी है और खास करके मुस्लिमों की तुष्टी करण के नाम पर नथिंग है यानि हम कह सकते हैं एक तरीके से मुस्लिमों का तुष्टी करण नहीं करना नहीं आता नया तो करेंगे लेकिन किसी की तुष्टी करण नहीं होने देंगे और यह कारण है कि इन्होंने अब लब जहास से लेकर वो तमाम कानून अब उत्तराखण में आने जा रहे हैं जो सीम योगी आजितनार जैसा अतावर तोड़ एक्षन लेते हैं कस्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री महभूबा मुफ्ती ने मंगलवार को दिली उचने आले का रूख किया है उसे ने अपने खिलाफ दर्शन निर्दे साले द्वारच संधन सोधन मामले में जारी समन को उचने आले में चनोती दे दी हैं एक सटवरसी पी डीपी नेता महभूबा एक साल नजरबंदी के पाद बाहर आई हैं जमयम कस्मीर राजकी बिसेस तरजे से पाहर करने पर इस नेताओं को नजरबंद किया गया है अब महभूबा के खिलाफ एडी ने धनसोधन मामले में पूस्ताच कि ये समन जारी कर दिये हैं महभूबा को 15 मार्थ को धिल्ली के एडी मुख्याले पर आने को कहा गया है और उचने आले पर याजक्या पर वुद्वार को सुनवाई कर सकते हैं माना जा रहा है कि मुख्य नयभी से टीयन पटेल की पीठ इस मामले पर सुनवाई करेगी इस मामले में पीडीपी नेता धन सोधन अधनियम की धारा 50 के तहत इन समन को सुन निश्चित गोसित किया जाएगा हम सलते इंगले पश्रिम मंगाल में जारी की गई स्टार परचार को की सूची गोधी, मोधी, योगी और मिथुन चक्रवरते होंगे सामेल स्मृते, इराने भी हैं, फायर ब्राण नेता सलभार्तिय जनता पाटी ने बधवार को पश्रिम मंगाल और सम्यधान सभाचनाव में परचार करने के लटने स्टार परचार को की सूची जारी करदी और सूची में प्रधान मंध्री नरेण्र मोधिगी मंध्री मंध्री अमित साहा, ईपोधी नडड़ा UPके सीयम योगी आधितनाथ के साथ साथ स्टार प्रचारकों में निदिन गडगरी रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग अस और अमित मालबी अमित चक्रवर्ती अमताप चक्रवर्ती और स्मृती ईरानी भी सामिल है नरोतम मिस्र वावुलाल मराणी रगवर्दास समेत बिहार सम्गि नगर रखने का प्रस्ताव केंद्र को भेजेंगे उद्धो ठाकरे कॉंग्रेस का विरोध किया धर्किनार जियां दरसल काफी सालों से महराश के और अरंगाबाद का नाम बदल कर संभाजी नगर करने की मांग हो रही है जिस पर कॉंग्रेस और राश्रवदी कॉंग्रेस पार्टे विरोध कर रही है इस बीच मंगलवार को मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे ने अस्वासन दिया है कि राज सरकार को गाउं या सहर का नाम बदलने का कोई अधिकार नहीं है वो केंद्र को प्रस्ताव प्रस्तुत करेगी इस मामले पर कुछ समय पहले मुंबाई मे मेडिया से बाचीद करते ओरंगाबाद का नाम जल्दे बदलने पर सिरूसे ना संसर संजार रावत ने विश्वास जताया था उनके सहर के नाम बदलने की मांग को लेकर अब सवाल किया गया तोनुझे कहा है कि ओरंगाबाद का नाम संभाजी नगर तो किसी भी आलत में जरूर होगा ना मदलने पर कोई संसेर नहीं है लेकिन कॉंग्रेस इसको अगरोज जता रहे उसके बावजू उद्धो ठागरे का एक्षन हम सलते इंगले अपडेट लेते हैं सचिन वाजे ने ही अर्णाव गोस्वामी को घर से किया था गिरफतार संदिक धकार केस में उठ संदिक धकार के मालिक मंसुक हीरैन की संदिक धालात में महुत को लेकर सचिन वाजे पर सवाल उट रहे हैं यहां तक कि मनसुक हीरैन की पतनी ने भी आई-ए-फ-आय-ार में वाट्डुरो को भी वजे को भी नाम लिया था भले ही वजЕ इस पर पर काफी चर्चा में हैं लेकिन विवादों में उनका पुराना नाता रहा है 2008 में नोकरी से हटने के बाद शिवल सेना जोईन करने वाले सचिन वागे 2020 में उद्धो सरकार में एक बारफिट से पुलिस सेवा में वापस लाई गए थे और इसके बाद उनने कई विवादीत और हाई प्रोफाइल के सौंपे गए थे जिसके बाद अब उनके खिलाफ तरीके से बीजेपी हमलावार है हम चलते हैं लिप्रेट लेते हैं करणी सेना के राष्ट अधच के वेटे बड़े वेटे के संदिग्ध परिस्थितियों में गाजियाबाद में मौत पतनी से फूस्ता जारी है जी हैं दरसल आपको बता दे फिलाल कर्णी सेना के राष्ट अधच सूरसपाल सिंग अम्मू के बड़े वेटे 32 वर्षिय अनुरुद रागव के संदिग्ध धालात में मौत और उनके पीछे कई सवाल चोड़ गई है अंगलवार को रात में अनुरुद की मौत हो गई और अपनी पतनी सालु की घर में अकेले थे पुलिस मामले को आपना हत्या बता रही है जबकि अनुरुद की पतनी सालु का कहना है कोने कुछ पता नहीं पुलिस सालू के से पूस्ताच कर रही है वहीं अभी सवाल है कि अखेर उस रात ऐसा क्या हुआ कि अनुरुद्ध की जान गई है तो मामले को लेकर ये बड़ी खबर निकल के आरेम चलते हैं ये अपडेट लेते हैं डोस्तों आपको बता दे मनुहर्लाल की परिक्षा हरियाना में सरकार खिलाब अविस्वास परस्ता हुआ तो चर्चाँ हुए फिलाल कुछ निकलने वाला नहीं है खटर ने कहा हमारी सरकार सुरक्षित है स्टरीक्य की बात ना करें जिहां दरसल आपको बता दे हरियाना में मनोहरलाल खटार सरकार के खिलाफ अविस्वास परस्ताओ लाएगा और इस बीच चर्चा जारी है आपको बता दे कि आपको बता दे कि किसी भी सिच्वेशन में यहाँ पर अगर बात करें दोस्तों कि अभिस्वास प्रस्ताव तो जारी है लेकिन याँ पर सरकार सुरक्षित है सरकार को किसी भी तरीकी से कोई दिक्कत होती नहीं दिख रही है ये बड़ी ख़बर निकल के आ रही है दोस्तो फिल्हाल आज की फटा फट ब्रेकी नियूज में इतना है लेकिन अगर आपको वीडियो पसंदा तो लाइक कर शेयर करें कमेंट के माध्धम सपने रहा देना ना भूले इस वीडियो तरहीं जैहिन वन दे महत्रम